आज गौरी और शिव की शादी थी, लेकिन उनकी शादी में एक बिन बुलाया मेहमान भी आया था, इंस्पेक्टर काली। उसके साथ एक लड़का भी था। दुल्हन को देखकर वो कहता है, यही है वो लड़की जिसने मेरा सब कुछ लूट लिया। You are under arrest Gauri. लेकिन ये तो मेरी होने वाली बीवी है। होने वाली ना, शादी हुई तो नहीं अभी। और तू शुक्र मना, तेरी शादी अभी तक नहीं हुई, नहीं तो ये लड़की तुझे भी नहीं छोड़ती। तेरी हालत भी इस लड़के जैसे ही हो जाती। लेकिन इसने किया क्या है? ये लुटेरी बहू है, शादी का नाटक करके सबको लूट लेती है। इंस्पेक्टर काली की बात सुनकर दूल्हा और बाकी के सारे रिश्तेदार दंग रह जाते हैं। फिर वो गौरी और उसके साथीदारों को पुलिस स्टेशन लेके जाती है और इंक्वायरी चालू हो जाती है। क्या रे, तुझे बड़ा मजा आता है सबको लूटने में? वैसे दिखने में तो तू काफी खूबसूरत है, इसीलिए सभी लड़के तेरे झांसे में आते होंगे। क्या मिला तुझे ये सब करके? अब तू खुद बोलेगी या सच में उगलवाऊं? हमारे पास काफी तरीके होते हैं, एक चमाट पड़ेगी ना तो तोते की जैसे बोलने लगेगी। कैसे फंसाया तूने सागर को? पहले तो हमने इस शहर में रहने वाले सारे रईस लड़कों की लिस्ट बनाई, उनमें से कुंवारे लड़के चुने और उन सब में से हमने सागर को चुना। लेकिन सागर ही क्यों? वो थोड़ा लड़कियों के मामले में भोला था, आसानी से फिसल जाता। <laughs> फिर क्या हुआ? जैसे प्लान बना था वैसे मैं सागर की नज़र में आने लगी। जहाँ जहाँ वो जाता मैं भी वहीं जाने लगी। उसे मैं ऐसे जताती थी कि मैं वहाँ पहले से हूँ। वो मुझे हमेशा ताड़ता रहता। फिर वो मेरे पीछे पीछे आया करता था। उस बेवकूफ़ को ये लगता था कि वो मेरा पीछा कर रहा है, लेकिन उसे क्या पता कि वो सब हमारा ही प्लान था। वैसे कुछ भी कहो, तेरा प्लान तो बड़ा अच्छा है, बड़ी शातिर है तू। फिर क्या हुआ आगे? फिर एक दिन मैं मंदिर गई थी, वहीं पे आके उसने मुझसे बात की। वो हमारी पहली मुलाकात थी। उसके बाद बातें हुई, हम लोग घूमने फिरने लगे। वो मुझ पर पूरी तरह लट्टू हो गया था। फिर क्या हुआ? फिर एक दिन उसने मुझे प्रपोज किया, कहा, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ गौरी, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मैं भी तुमसे शादी करना चाहती हूँ सागर, लेकिन मेरे माता पिता नहीं मानेंगे। मेरे पापा तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। तो मैं करता हूँ ना तुम्हारे पापा से बात। मैं मेरे मम्मी पापा को लेकर आता हूँ तुम्हारे घर। अरे नहीं नहीं, अगर तुम आए तो मेरा घर से निकलना बंद हो जाएगा, हम दोनों फिर कभी नहीं मिल पाएंगे। तो अब हम क्या कर सकते हैं? मेरे पास एक रास्ता है। मेरे चाचा जी है जो हमें इस शादी में मदद कर सकते हैं।
आखिर बाद में पापा को तो मानना ही पड़ेगा। एक बार शादी हो जाने दो, फिर हम दोनों मिलके उनको मनाएंगे। आखिर कितने दिन नाराज़ रहेंगे अपनी लाडली से। हाँ सही कहा तुमने, ये अच्छा रहेगा। तो तुम्हारे चाचा जी से कब मिल सकता हूँ मैं? आज ही मैं उनसे बात कर लूँगी। तुम शाम को मेरे घर आ जाना। फिर सागर मेरे चाचा के घर आता है और उनसे बात करके वो उन्हें मना लेता है। चाचा जी ने पहले नाटक करने का प्लान बनाया था, बाद में वो शादी के लिए मान जाते हैं। फिर अच्छा सा मुहूर्त निकालकर हमने मंदिर में शादी कर ली। शादी में बस गिने चुने लोग ही थे। हमारी शादी होने की वजह से सागर बहुत ज़्यादा खुश था, क्योंकि उस बेचारे को क्या पता था कि तू ऐसी हरकतें करने वाली है, उसका पूरा घर लूटने वाली है। फिर क्या हुआ? मैंने शादी के पहली रात में सभी घर वालों के खानों में दवाई मिलाकर सबको बेहोश कर दिया और घर का सारा सोना और कीमती सामान लूटकर वहाँ से रफू चक्कर हो गए। कितनी बेशरम लड़की है तू, बता ऐसे रही है जैसे कि कोई तीर मारा है। सारा दोष तेरे माँ बाप का है, उनकी ही दी गई सीख होगी। वो भी यही काम करते हैं क्या? कहाँ है तुम्हारे माँ बाप? मुझे कुछ भी कहो मैडम, लेकिन मेरे माँ बाप के बारे में एक शब्द भी मत निकालना। अपने माँ बाप का नाम सुनते ही बड़ी मिर्ची लगी तुझे। अगर उनकी इतनी फिक्र है तो ये सब क्यों करती है? हर जगह अपने झूठे नाम बताती रहती है। खुद का असली नाम भी पता है क्या तुझे, या माँ बाप की तरह अपना नाम भी भूल गई? मेरा असली नाम शालिनी है। मैं भी एक इज्जतदार खानदान की लड़की थी। मेरे माँ बाप भले ही गरीब थे, लेकिन उन्होंने मुझे बड़े अच्छे संस्कार दिए थे। वो मुझसे बहुत प्यार करते थे। मेरी भी शादी तय हुई थी, पर उस बेचारे को भी तूने लूट ही लिया होगा। नहीं, उसने मेरा सब कुछ लूट लिया। शादी के लिए पापा ने खेत बेचकर पाँच लाख रुपए दहेज दिए थे। पापा बहुत खुश थे कि मेरी शादी होने वाली थी, लेकिन शादी से एक दिन पहले लड़के के बाप ने और दहेज की मांग की। अब मेरे पापा के पास देने के लिए कुछ भी नहीं था। एक पल में ही मेरी सारी खुशी दुख में बदल गई। बेटा तू फिक्र मत कर, मैं कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकाल लूँगा। तेरी शादी हम धूमधाम से करेंगे। लेकिन पैसों का इंतज़ाम ना होने की वजह से मेरे मम्मी पापा ने फांसी लगा ली। और बस उस दिन से मैंने ठान ली कि शादी हो ना हो, लेकिन मैं बदला ज़रूर लूँगी। इसीलिए तू भोले भाले लड़कों को लूटती है। आपको लड़कों पे तो तरस आ रहा है, लेकिन क्या मैं भोली नहीं थी? इसमें मेरी क्या गलती थी? दहेज ना दे पाना, क्या ये मेरे माँ बाप की गलती थी? तेरे साथ जो हुआ वो गलत था, लेकिन तू अब जो कर रही है वो भी कोई सही रास्ता नहीं है। हाँ, मैं जानती हूँ कि जो मैं कर रही हूँ वो गलत है, लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि मेरी वजह से आज कई लड़कियाँ पढ़ लिख पा रही है।
मैं इन लूटे हुए पैसों का आधे से ज़्यादा हिस्सा दान कर देती हूँ। ये सुनकर इंस्पेक्टर काली शौक हो जाती है। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि लुटेरी बहू मुजरिम थी या मसीहा, लेकिन एक चीज़ तो समझ आ रही है कि दहेज की इस प्रथा का अंत होना चाहिए ताकि कोई और लुटेरी बहू पैदा ना हो। माला और सुधीर को एक बेटा था, आकाश। इकलौता होने की वजह से उन दोनों ने उसे बड़े लाड प्यार से पाला था। अरे माला, जल्दी नाश्ता लाओ, मुझे भूख लगी है। फिर माला नाश्ता लेकर आती है। अरे ये आकाश किधर गया? नाश्ते पर क्यों नहीं आया वो? जी वो सो रहा है। क्या अभी तक सो रहा है? सुबह के ग्यारह बज रहे हैं। अरे सोने दो ना उसे, ग्यारह ही तो बज रहे हैं, थक जाता है वो भी। ऐसा वो क्या काम करता है कि वो थक जाए? दिन भर तो कुछ काम नहीं करता, बस सोता ही रहता है। तुम्ही ने बिगाड़ा है इसे। अगर ऐसा ही रहा तो यह घर कैसे चलेगा? जैसे अब तक चल रहा है आपकी पेंशन पे। अरे लेकिन हमारा लड़का अभी बड़ा हो गया है, उसे अपनी जिम्मेदारियों का भी तो एहसास होना चाहिए। तो शादी करा देते हैं इसकी, वैसे भी इस उम्र में मुझसे अब काम नहीं होता। लेकिन इससे शादी करेगा कौन? कोई काम तो करता नहीं है, कौन देगा इसे अपनी लड़की? अरे कोई ना कोई लड़की तो मिल ही जाएगी, और अगर ये काम नहीं करता तो क्या हुआ, हम इसके लिए नौकरी वाली बहू लाएंगे ना। एक तो आकाश के पास कोई जॉब नहीं है और तुम इसके लिए नौकरी वाली बहू लाना चाहती हो। कोई भी माता पिता इसे अपनी बेटी क्यों देगा? तो हम इसके लिए अनाथ लड़की देखते हैं, जिससे हम दोनों का भी फायदा होगा, उसे घर परिवार मिल जाएगा और हमें भी जॉब करने वाली बहू मिल जाएगी। इससे अच्छा है कि तुम अपने बेटे को ही सुधारो, कुछ काम करने को बोलो उसे। नहीं नहीं, मैं अपने बेटे को काम पे नहीं लगाऊंगी। फिर माला अपने बेटे के लिए लड़की ढूंढने लग जाती है। अरे पुष्पा, अगर तेरे नज़र में कोई आकाश के लिए लड़की है तो बता देना। लेकिन बहन जी, लड़की वालों को क्या कहेंगे? बेटा क्या करता है? क्योंकि वो तो कोई काम ही नहीं करता। कहना कि इकलौता बेटा है, लड़की हमारे घर में राज करेगी, किसी चीज़ की कमी नहीं है हमारे पास। और हाँ, मेरे बेटे के लिए तो मुझे नौकरी वाली लड़की ही चाहिए, कोई तुम्हारे नज़र में हो तो बताना। इसी तरह माला मोहल्ले में सब लोगों को बता देती है। अरे माँ, कहाँ गई थी? अरे बेटा, तेरे लिए लड़की देखने को सबको बोला है, तेरी शादी की उम्र हो गई है ना। वो सब तो ठीक है माँ, लेकिन मुझे अभी भूख लगी है, पहले मुझे खाना दो, वापस मुझे सोने भी तो जाना है। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं। आकाश पूरा दिन भर सोफे पे ही सोता रहता था। उसका हर एक काम उसकी माँ ही करती थी। फिर एक दिन मोहल्ले का एक आदमी एक लड़की को लेकर माला के पास आता है। ये मेरी भाई की लड़की है, इसके माँ बाप बचपन में ही गुजर गए, तो मैंने इसे पाल पोस कर बड़ा किया है। ये जॉब भी करती है। अरे वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है।
और ये तो दिखने में भी बहुत सुंदर है। आंटी जी, अगर आप बुरा ना माने तो मैं एक बात पूछूं? हाँ हाँ पूछो बेटी। वैसे आपका लड़का करता क्या है? अरे ये मेरा राजा बेटा है, इतना बड़ा मकान है, वो कोई काम क्यों करेगा भला? लेकिन ये काम नहीं करेगा तो घर खर्च कैसे निकलेगा? मेरी पति की पेंशन है ना, उसी से घर खर्च निकलता है। तो आपका लड़का क्या करता है? अब माला का मुंह बंद हो गया था क्योंकि उसके पास कहने को कुछ भी नहीं था। वो बिजनेस करने का सोच रहा है। अगर सोच रहा है तो सोचने दीजिए, जब सोचकर काम शुरू कर दे तो हम आ जाएंगे। इतना बोलकर वो लड़की वहाँ से चली जाती है और इधर माला और उसके बेटे का मुंह बिगड़ जाता है। फिर एक दिन पुष्पा उसके पास एक लड़की को लेकर आती है। इसका नाम दीपा है। ये लड़की पढ़ी लिखी भी है और नौकरी भी करती है, लेकिन बेचारी अनाथ है। इसकी भी अभी उम्र हो गई है शादी की और इसे भी परिवार की ज़रूरत है। अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छा रिश्ता लाया तूने। मुझे ऐसी ही लड़की की तलाश थी। मुझे ये लड़की बहुत पसंद आई। अब जल्दी से शुभ मुहूर्त देखकर इन दोनों की शादी करा देते हैं। फिर दीपा और आकाश की शादी हो जाती है। शादी के कुछ ही दिनों बाद दीपा को भी समझ आता है कि इसके घर वाले कुछ भी काम नहीं करते। उसका पति भी दिन भर बिना काम किए बस सोता ही रहता है। दीपा सुबह जल्दी उठकर घर का काम करती और बाद में ऑफिस चली जाती थी। ऐसे ही एक दिन दीपा आकाश को चाय देती है। अरे दीपा, तुम्हें तो बहुत ही तेज बुखार है, तुम आराम करो ना, ये सब काम क्यों कर रही हो? माँ कर लेगी एक दिन। नहीं आकाश जी, मैं कर लूँगी। मेरी आपकी तरह किस्मत थोड़ी ना है। बस आराम करो और आपको कोई खाना ला कर दे। मेरी अभी तक ज़िंदगी कैसी कटी है मैं ही जानती हूँ। सब कहते थे कि एक लड़की की शादी के बाद ज़िंदगी बदल जाती है, लेकिन मेरी नहीं बदली। पहले भी आश्रम का काम करती थी और अब घर का काम करती हूँ। पहले मुझ पर सिर्फ मेरी जिम्मेदारी थी, लेकिन अब पूरे घर की जिम्मेदारी है। मुझे भी लगता था कि मेरा पति भी बाकी सहेलियों के पति जैसे काम करे, पैसे कमाए, मुझे रानी बना कर रखे, लेकिन मैं ठहरी अनाथ। कुछ ज़्यादा ही सपने देख लिए मैंने। आप लोगों ने मुझे रहने के लिए घर दिया, यही मेरे लिए काफ़ी है। फिर दीपा अपना काम करने लग जाती है, लेकिन उसकी बातें सुनकर आकाश को बहुत बुरा लगता है। फिर अगले दिन सुबह जल्दी उठकर वो तैयार होता है। अरे बेटा, इतना तैयार होकर कहाँ जा रहा है? माँ, मैं काम ढूंढने जा रहा हूँ। अरे लेकिन तुझे काम करने की क्या ज़रूरत है, सब अच्छा चल रहा है। तेरी पापा की पेंशन है, दीपा भी जॉब करती है, फिर तुझे काम करने की क्या ज़रूरत है? ज़रूरत है माँ, अब तक हम पापा की पेंशन पर ही जी रहे थे। उन्हीं की वजह से ये घर चल रहा था। उनकी वजह से ही आपको एक सम्मान का जीवन मिला है। मुझे भी दीपा को ऐसी ही ज़िंदगी देनी है।
जिसकी वो हकदार है। उसे भी अपने पति को देखकर नाज होना चाहिए। सही कहा बेटा तूने। फिर आकाश वहाँ से चला जाता है। आकाश को ऐसे देखकर सुधीर और माला बहुत खुश हो जाते हैं। साक्षी एक अमीर घर की लड़की थी। उसने रमेश नाम के गरीब लड़के से शादी की थी। अरे बहू, तेरी पापा की तबीयत कैसी है अब? लास्ट वीक उनका ऑपरेशन हुआ था ना? हाँ मम्मी जी, वो अब ठीक है। तुम अपने पापा से मिलने क्यों नहीं जाती फिर? लेकिन मम्मी जी, मैं उन्हें अभी तो मिलकर आई हूँ। ऐसे बार बार मायके चले जाना अच्छा थोड़ी लगता है। और उन दोनों से मेरी हमेशा फ़ोन पे बातें होती रहती हैं। फ़ोन पर बात करना और मिलकर बात करना अलग अलग होता है। वो तेरा अपना घर है, तू अपने घर चली जा। तेरे पापा तुझे देखकर बहुत खुश होंगे। और तू शुक्र मना कि तुझे मेरी जैसी सास मिली है, वरना कोई कोई सासें ऐसी होती है कि अपनी बहू को कभी मायके भी नहीं भेजती, बस अपने घर का ही काम करवाती रहती है। हाँ मम्मी जी, आपने सही कहा। मेरी सहेलियों की सास भी ऐसी ही है। वो मुझे हमेशा बोलती रहती है कि उनकी सास उस पर बहुत जुल्म करती है और कभी अपने मायके जाने नहीं देती। और एक आप हो जो मुझे इतना प्यार करते हो, मेरे घर वालों को भी कितनी चिंता करते हो आप। मुझे मेरी मम्मी पापा की कमी महसूस ही नहीं होने देते आप। मुझे बहुत खुशी है कि आप मेरी सास हो। अरे बस बस, कितनी तारीफ करेगी मेरी। जब मेरी नई नई शादी हुई थी तब मुझे मेरे घर की याद बहुत आती थी, लेकिन मेरी सास मुझे कभी छोड़ती ही नहीं थी। मैं समझ सकती हूँ कि शादी के बाद एक लड़की को कैसे लगता है, इसीलिए मैं तुझे बोलती हूँ कि अपने मम्मी पापा से मिलकर आ, उन्हें भी अच्छा लगेगा। अच्छा चल, बातें ही करती रहेगी या बैग पैक भी करेगी? कि तभी वहाँ पर रमेश आता है। अरे ये कहाँ जाने की तैयारी हो रही है? अरे बेटा, बहू को अपने मम्मी पापा से मिलना है। ये क्या है माँ, कितनी बार मिलेगी वो अपने मम्मी पापा से? अरे तू चुप कर, तुझे कुछ नहीं पता, जा छोड़ के आ उसे अपने मायके। फिर रमेश साक्षी को उसके घर छोड़कर आता है। अरे साक्षी, तुम यहाँ कैसे? अपनी सास से कोई झगड़ा वगड़ा हुआ है क्या? अरे नहीं माँ, बस आप दोनों से मिलने ही आई हूँ। मेरी सास बहुत अच्छी है, उन्होंने ही मुझे कहा कि आप दोनों से मिलकर आओ। ये तो बड़ी अच्छी बात है। हमारे ज़माने की सास तो बड़ी ही खड़ूस थी, मायके ही जाने नहीं देती थी। ऐसे ही दिन बीतते हैं। फिर एक दिन साक्षी रमेश को कॉल करती है। अरे ये क्या रमेश, मैंने आपको कितने फ़ोन किए, आप फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हो? अरे वो थोड़ा काम का टेंशन था। तुम बोलो, क्या कह रही थी? आप मुझे लेने कब आ रहे हो? I am very sorry Sakshi, मैं अभी नहीं आ सकता। यहाँ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है। हमारी कंपनी से एम्प्लॉय निकाल रहे हैं। मेरे भी इस महीने की पगार नहीं हुई है। पता नहीं कब सैलरी मिलेगी, तब तक घर कैसे चलेगा। अरे आप चिंता मत करो, मिल जाएगी सैलरी। कभी कभी कंपनीज को भी लॉसेस होता है।
ये सब तो चलता ही रहता है, तब तक मैं आपको पैसे भेजती हूँ, आप चिंता मत करो। Thank you so much Sakshi, पता नहीं तुम नहीं होती तो मेरा क्या होता। मेरी सैलरी होते ही मैं तुम्हें सारे पैसे लौटा दूंगा। अच्छा सुनो, मैं अभी दिन रात ऑफिस के काम में ही बिजी रहता हूँ, तो तुम कुछ दिनों के लिए अपने मायके में ही रहना। एक बारी ऑफिस का काम निपट जाए तो तुम्हें मैं लेने आ जाऊँगा। अच्छा ठीक है बाबा, आप मेरी चिंता मत करो, मैं यहाँ खुश हूँ। आप बस मन लगाकर काम करो और जल्दी से मुझे लेने आओ। फिर साक्षी रमेश को पचास हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर देती है। माँ ये लो पैसे, मैंने कहा था ना आपसे, ये लड़की मेरे प्यार में पूरी तरह पागल है। बस थोड़ा नाटक किया कि अकाउंट में पचास हज़ार आ गए। ये तो बस शुरुआत है बेटा, वैसी लड़की है बड़ी बेवकूफ़, कुछ भी बात करो सब पर विश्वास करती है। हाँ माँ, तभी मेरे प्यार में गिरी। उसे बेवकूफ़ बनाना बड़ा ही आसान काम था। अच्छा आप ये बताओ कि आज की पार्टी कहाँ करनी है? आज तो घर में ही पार्टी करेंगे बेटा, तू जा बियर शेयर लेके आ। ऐसे ही उसके दिए गए पैसे पर वो हमेशा पार्टी करते रहते थे। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं। साक्षी जब भी रमेश को फ़ोन करती तब तक वो कोई ना कोई नया बहाना बनाकर उसे टालता था। फिर एक दिन साक्षी वापस फ़ोन करती है। अरे रमेश, मुझे अब यहाँ रहने में बहुत शर्म आ रही है, तुम मुझे कब लेने आ रहे हो? नहीं तो आप रहने दो, मैं ही आ जाती हूँ। ठीक है, आना है तो आ जाओ, लेकिन यहाँ तो खाने के भी वांदे हैं और उससे भी बदतर मेरी जॉब चली गई है। मैं नहीं चाहता कि तुम यहाँ आकर तुम्हारी हालत भी ख़राब हो जाए। एक तो पहले से ही बैंक के सारे हफ्ते थके हुए हैं, पता नहीं मैं कर्जा कैसे चुकाऊंगा। अरे तो आप मुझे ये अब क्यों बता रहे हो? ये सारी बातें तो आपको मुझे बहुत पहले बता देनी चाहिए थी। रुको, मैं अभी आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करती हूँ। फिर वो रमेश को दो लाख रुपए ट्रांसफ़र कर देती है। माँ ये देखो दो लाख रुपए, आज तो हमारी लॉटरी लगी है, आज तो बड़ी पार्टी करना बनता है। हाँ बेटा, आज तो बड़ी मौज करेंगे, हमारे हाथ अभी सोने का अंडा देने वाली मुर्गी लगी है। ऐसे ही दिन बीतते हैं। साक्षी रमेश को फ़ोन कर कर के थक जाती है, लेकिन वो हमेशा कोई ना कोई बहाना बनाता रहता था। अरे बेटा, तुझे यहाँ आए छः महीने से ऊपर हो गए, तुम दोनों के बीच कोई झगड़ा हुआ है क्या जो वो तुझे लेने नहीं आता? नहीं माँ, ऐसी बात नहीं है, वो बस हमारे घर में फाइनेंशियल इश्यूज हो रहे हैं और वो मुझे परेशान नहीं देखना चाहता, इसीलिए उसने कहा है कि जब तक सब ठीक नहीं हो जाता तब तक तुम यहीं रहना। लेकिन बेटा, शादी के बाद एक लड़की की असली जगह अपने ससुराल में ही होती है। उसका पति जो भी परेशानी में हो उसे उसी के साथ रहना चाहिए। तुम कहो तो हम उन्हें फाइनेंशियली हेल्प कर सकते हैं। वो तो मैंने पहले ही पैसे दिए हैं माँ। क्या बोल रही है तू, और फिर भी तू यहाँ पर है? मुझे लगता है कुछ गड़बड़ है बेटा, तू अपनी सास को फ़ोन लगाकर पूछ आखिर क्या बात है।
अपनी माँ की बात सुनकर साक्षी अपनी सास को फ़ोन लगाती है। हेलो माँ जी, आप कैसे हो? सब ठीक है बेटा, जैसे तैसे दिन काट रहे हैं। क्यों? मैंने तो रमेश के पास कितने पैसे दिए थे, तो आप इतनी परेशान क्यों लग रही हो? और आप लोग मुझे लेने कब आ रहे हो? बेटा तेरे दिए हुए पैसे कब ख़त्म हुए ये पता ही नहीं चला। थोड़े और पैसे भेज सकती है क्या? तब साक्षी को डाउट होने लगता है। अभी तो मेरे अकाउंट में कोई पैसे नहीं है माँ जी, सब मैंने आपको भेज दिए। मैं पापा से मांग कर आपको पैसे देती हूँ। अच्छा ठीक है बेटा, लेकिन जल्दी भेजना। अब साक्षी को पक्का लगा था कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हो रही है। वो अपने ससुराल वालों को बिना बताए घर चली जाती है। वहाँ का नज़ारा देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है। उसकी सास और उसका पति दोनों अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर रहे होते हैं। साक्षी को देखकर दोनों माँ बेटे घबरा जाते हैं और अपने दोस्तों को घर भेज देते हैं। ये थी आप लोगों की मजबूरी। आप तो कर्जे में डूबे थे ना, और आपके पास कोई जॉब भी नहीं था। यहाँ तक कि आपके पास खाने के लिए भी पैसे नहीं थे, और यहाँ पे तो मस्त पार्टी चल रही है। आप दोनों ने मुझे धोखा दिया है, मुझसे पैसे लूट कर मेरे ही पैसों पे अय्याशी कर रहे हो, इसीलिए मुझे यहाँ आने नहीं दे रहे थे तुम लोग। अरे बहू, तू यहाँ अचानक से आई ना तो तुझे कोई गलतफहमी हुई है। ये सब लोग तो रमेश को जॉब मिलने की खुशी में आए हैं। अच्छा, मिल गई जॉब, और आप लोगों ने मुझे बताया भी नहीं। आपके पास सब दोस्तों को बुलाने के लिए टाइम था, लेकिन खुद की पत्नी को बुलाना सही नहीं समझा आप लोगों ने। अभी कल ही तो बोला था ना कि आपको कोई जॉब नहीं मिली, और एक दिन में अचानक से कैसे जॉब मिली आपको? पार्टी करने के लिए इतने पैसे कहाँ से आए आपके पास? कल तक तो आपके पास कोई पैसा भी नहीं था। अरे नहीं बहू, तू गलत समझ रही है। हम लोग तुझे बुलाने ही वाले थे, लेकिन भूल गए। अरे वाह माँ जी, ऐसे कैसे बताना भूल गए? आज तक तो पैसे मांगने में कभी आप भूली नहीं। अब मुझे समझ आ रहा है कि आपको मुझसे कोई मतलब नहीं है, आपको तो बस मेरे पैसों से मतलब है। अगर इतनी ही अय्याशी करनी है तो खुद काम करके पैसे कमाओ। दूसरों का पैसा हड़पना बहुत आसान होता है, लेकिन कमाना बहुत मुश्किल। साक्षी की बातें सुनकर रमेश को बहुत गुस्सा आता है। बहुत हुआ तेरा नाटक, कब से देख रहा हूँ, पटर बटर करती जा रही है। हाँ लिए हमने तुमसे पैसे, अगर अपने पति को पैसे दिए तो उसमें क्या गलत बात है? एक पत्नी का काम ही होता है कि अपने घर वालों की मदद करना। वैसे भी इतने पैसे से तेरा बाप कौन सा कंगाल होने वाला है। रमेश की बातें सुनकर साक्षी को बहुत गुस्सा आता है। बस बहुत हुआ, अब मैं तुम जैसे घटिया लोगों के साथ एक मिनट भी नहीं रह सकती। मुझे डिवोर्स चाहिए और मेरे पापा के सारे पैसे भी चाहिए। रमेश को उसकी बातें सुनकर बहुत गुस्सा आता है और वो उसे थप्पड़ मारता है। तभी वहाँ पर साक्षी की माँ पुलिस को लेकर आती है। यही वो लोग हैं जैसे मैंने आपको बताया था, ये लोग मेरे बेटी से पैसे ऐंठते हैं और बाकी तो आपके सामने ही है। अरे माँ, आप यहाँ कैसे? तुम्हें घर से अचानक निकलते हुए मैंने देखा, और तेरी फ़ोन पे हुई बात भी सुनी, तभी मैं समझ गई थी, इसीलिए मैं यहाँ पुलिस को लेकर आई हूँ। फिर पुलिस रमेश और उसकी माँ को जेल में डाल देती है। फिर साक्षी जल्दी ही रमेश से डिवोर्स लेकर अपने माता पिता के साथ खुशी से रहने लगती है। गीता एक गांव से आई हुई गरीब घर की लड़की थी। उसकी शादी एक अमीर घर में होती है। गीता के घर में सास, ससुर, पति और छोटी ननंद भी होती है। गीता वैसे तो बहुत अच्छी लड़की थी, लेकिन उसे सबकी नकल करने की बड़ी गंदी आदत थी। फिर एक दिन उसकी ननंद सीता कॉलेज जा रही होती है। माँ, मेरी ग्रीन टी तैयार हो गई क्या? जल्दी करो, मुझे कॉलेज के लिए देर हो रही है। फिर सीता की माँ उसे ग्रीन टी देती है। उतने में वहाँ गीता आती है। अरे सीता, ये क्या पी रही हो तुम? भाभी, ये ग्रीन टी है। ये कैसी चाय है भला, इसमें तो शक्कर भी नहीं है और दूध भी नहीं है। अरे भाभी, इसमें शक्कर और दूध नहीं डलता, ये चाय ऐसी ही बनती है। बस पानी उबालकर पत्तियाँ डालो और शक्कर की जगह शहद मिलाकर पी लो। लेकिन तुम ये ऐसी चाय क्यों पी रही हो? अरे भाभी, इससे वजन कम होता है, इसलिए मैं हर रोज़ ग्रीन टी पीती हूँ। अरे वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है, आज से मैं भी हर रोज़ ग्रीन टी ही पीऊँगी। हाँ भाभी, ज़रूर पीना। अरे क्या ज़रूर पीना, बहू तू इन सब के चक्कर में मत पड़। लेकिन गीता अपनी सास की एक भी बात नहीं सुनती और वो हर रोज़ ग्रीन टी पीने लगती है। फिर एक दिन, अरे समीर, ये देखो ना, मेरी बहन ने नया हेयर कट करवाया है, मुझे भी ऐसे ही करना है। मुझे कल पार्लर लेकर चलो ना प्लीज़। अरे लेकिन तुम्हारे इतने अच्छे घने बाल हैं, तुम्हें कटवाने की क्या ज़रूरत है? अरे लेकिन वो कितनी सुंदर लग रही है, देखो ना, मुझे भी ऐसे ही सुंदर लगना है। अरे लेकिन तुम्हें सुंदर लगने के लिए किसी की नकल करने की क्या ज़रूरत है, और तुम्हारे ये लंबे बाल ही मुझे अच्छे लगते हैं। लेकिन गीता समीर की कोई बात नहीं सुनती। समीर सुबह ऑफिस चले जाते हैं, वो अपनी ननंद को लेकर पार्लर चली जाती है। पार्लर में हेयर स्टाइल को अपनी बहन की फ़ोटो दिखाकर बोलती है, देखो भैया, मुझे ऐसे ही same to same hair cut करवाना है। बाल कटवाने के बाद गीता अपनी ननंद को बोलती है, देखो सीता, लग रही हूँ ना मैं सुंदर? अपनी भाभी का चेहरा देखकर सीता अपनी हंसी रोक नहीं पाती। <laughs> अरे भाभी, आप तो एकदम जोकर के जैसे लग रहे हो। आपके बाल तो ऐसे लग रहे हैं कि किसी ने आपको इलेक्ट्रिक शॉक दिया है। गीता को लगा कि उसका सुंदर हेयर कट देखकर सीता जलने लगी है, इसीलिए वो ऐसा बोल रही है। अरे सीता, तुम रहने दो, तुम्हें क्या पता फैशन के बारे में।
फिर वो दोनों अपने घर आते हैं। गीता को देखकर समीर और उसकी सास का मुंह खुले का खुला ही रहता है। अरे ये क्या होलिया बना के रखा है बहू तूने, तूने अपने बाल क्यों कटवाए? गीता को ऐसे देखकर समीर को भी बहुत गुस्सा आता है और वो बोलता है, इसे तो सुंदर लगना था ना माँ, इसीलिए ये अपनी बहन के जैसे हेयर कट करवा के आई है। अच्छा हुआ इसकी बहन ने पूरे बाल नहीं काटे, नहीं तो ये पागल अपने पूरे बाल मुंडवा के आ जाती। लेकिन समीर, मैंने मेरे घर वालों को भी तस्वीर भेजी है, उन लोगों को मेरे बाल बहुत अच्छे लगे, उन्होंने मेरी तारीफ भी की है, तो आप सब मुझे ऐसा क्यों बोल रहे हो? अरे बहू, तेरे घर वालों ने तेरा मन रखने के लिए ऐसा बोला होगा, लेकिन तू खुद भी आईने में देख कैसी लग रही है। गीता अपनी सास और समीर की बात अनसुना कर देती है। वो हर बात में सबकी बराबरी करना चाहती थी। वो तो अपनी छोटी ननंद की भी नकल करने लगी थी। वो जैसे जैसे कपड़े पहनती, गीता भी वैसे ही कपड़े पहनने लगी थी। फिर एक दिन, अरे बहू, ऐसे रोज रोज जीन्स और टॉप पहनना घर की बहू को शोभा थोड़ी देता है। तू इस खानदान की अब बहू है, थोड़े ढंग के कपड़े पहना कर। लेकिन माँ जी, सीता भी तो ऐसे ही कपड़े पहनती है, तब आप उसे क्यों नहीं बोलते? मुझे कुछ नहीं पता, मैं तो ऐसे ही कपड़े पहनूंगी। फिर एक दिन, अरे समीर, ये देखो ना, मेरी सहेली और ये उसका पति, इसमें दोनों ने कितने अच्छे कपड़े पहने हैं ना, हम कल ही जाकर ऐसे कपड़े लेके आते हैं। देखो, तुम्हें जो करना है वो करो, लेकिन मुझे बख्श दो। मुझे किसी की कॉपी करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। मैं जैसा हूँ वैसे ही अच्छा हूँ। लेकिन फिर भी गीता उसकी बात नहीं सुनती और दूसरे दिन मॉल में जाकर वो कपड़े लेके आती है। गीता की शॉपिंग देखकर समीर अपना सर पकड़ के बैठता है। गीता के रोज रोज नकल करने की आदत से उसके घर वाले बहुत परेशान हो गए थे। फिर एक दिन, माँ, भाभी, ये देखो ना मेरी नई सैंडल सुंदर लग रही है ना? और सीता उन दोनों को चल के दिखाती है। हाँ सीता, तुम्हारे सैंडल तो बहुत ही सुंदर है, मुझे भी ऐसे ही लेने हैं। फिर गीता अपने लिए नए सैंडल ऑनलाइन मंगवाती है। सब लोग बैठे ही होते हैं कि उतने में डोरबेल बजती है। ये लो मैम, आपका पार्सल। अरे वाह, मेरे नए सैंडल आ गए। गीता वो नए सैंडल पहनकर चलने की कोशिश करती है, लेकिन वो अपने मुंह के बल गिर जाती है और उसकी नाक जोकर जैसे लाल हो जाती है। उसकी लाल नाक देखकर सब जोर जोर से हंसने लगते हैं। मिल गया ना तुम्हें प्रसाद नकल करने का, और करो सीता को कॉपी। आज तो बस नाक टूटी है, कल पता नहीं क्या क्या टूटेगा। हाँ बहू, अब तो समझ जाओ, ऐसी किसी की नकल करना अच्छी बात नहीं है। हाँ भाभी, मुझे तो ऐसी सैंडल पहनने की आदत है, लेकिन आपको अपनी सैंडल अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से ही पहननी चाहिए। हाँ बहू, तुम्हें जो अच्छा लगता है वो पहनो, लेकिन किसी की नकल मत करो। अपनी जोकर जैसी नाक लेकर गीता को अच्छी खासी समझ आ गई थी।
उसी दिन से उसकी नकल करने की आदत हमेशा के लिए छूट जाती है और इस बात से घर वालों को भी बहुत राहत मिलती है।